नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी के अपडेट लेके आया हूँ और आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इस वीडियो के अंदर कुछ कंपनीज के गुड न्यूज़ के बारे में चर्चा करूंगा, क्योंकि कुछ कंपनीज का गुड न्यूज़ आया, कुछ कंपनीज का बैड न्यूज़ भी है। साथ ही साथ टेक्निकली चार्ट पैटर्न किस तरीके से बन रहा है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, आपको बहुत सीखने को मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली वीडियो और अपडेट पाने के लिए। तो फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है आईजीएल। देखिए आईजीएल के ऊपर एक अपडेट आया, इस अपडेट के चलते मुझे लगता है पिछले दिनों में एक पॉजिटिविटी से मार्केट में क्लोजिंग देखने को मिला। अभी आईजीएल के ऊपर आप आईजीएल और एमजीएल इस दोनों कंपनी का हालत कुछ दिनों से मतलब पिछले मंथ से कंटिन्यूसली सेल ऑफ हो रहा है। इसके पीछे एक ही रीज़न है कि दिल्ली गवर्नमेंट ने जब से अनाउंसमेंट किया कि ईवीज मार्केट को वो प्रमोट करेंगे, ईवीज, ईवीज मतलब मार्केट को वो सबसे ज़्यादा तेज़ी से उस प्रोजेक्ट के ऊपर काम करेंगे, तब भी जो नेचुरल गैस और साथ ही साथ सीएनजी, पीएनजी, एलपीजी जितने सारे कंपनीज था उसका हालत ख़राब हो चुके हैं। क्योंकि देखिए सीएनजी से गाड़ियाँ चलते हैं और सीएनजी गाड़ियाँ जो सीएनजी ले यूज़ करते हैं उसको अगर गवर्नमेंट बोलती है कि कल जाके सीएनजी गाड़ियाँ बंद करना पड़ेगा और उससे आपको उसको रिप्लेसमेंट में ईवीज मार्केट में आएगा, तो जो जो कंपनी सीएनजी बेचते हैं तो उसका तो हालत ख़राब हो जाएगा। तो यही कारण के वजह से शेयर के ऊपर बिग क्रैश देखने को मिला था। अभी इसके ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट भी आया, चलो वो अपडेट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आप देख सकते हैं कॉनकोर, आप सभी जानते हैं कॉनकोर इंडियन गवर्नमेंट का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक कंपनी है और कॉनकोर स्टॉक यहाँ पे देख सकते हैं extend gains sign up MOU with IGL for, आप देख सकते हैं एलएनजी इंफ्रास्ट्रक्चर, मतलब जो एलएनजी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बनाने के लिए किसके साथ साइन किया है, आईजीएल के साथ। मतलब कॉनकोर का तो फायदा होगा ही होगा, उसके साथ और किसका फायदा होगा, आईजीएल का फायदा होगा। तो आईजीएल मतलब इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड, इसका ही फायदा होगा। तो कहने का मतलब है जो कॉनकोर, आप सभी जानते हैं कॉनकोर का इस तरीके से कंटेनर आपको रास्ते में बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाएगा, चाहे वो ट्रेन्स में हो चाहे वो ट्रक्स में हो, आपको कॉनकोर का कंटेनर दिखेगा। और कॉनकोर इंडिया गवर्नमेंट का नंबर वन कंपनी है और उसी कंपनी ने आईजीएल के साथ बिग डील किया और वो डील कोई मतलब छोटा मोटा डील नहीं है, बड़ा डील किया है। और वो भी आप देख सकते हैं एलएनजी गैस के ऊपर जो एलएनजी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको सेटअप करने के लिए कॉनकोर ने आईजीएल को यहाँ पे इस तरीके से बड़े प्रोजेक्ट दिया। तो इसी प्रोजेक्ट के चलते मुझे लगता है आईजीएल के ऊपर कुछ दिनों से एक अप मोमेंटम देखने को मिला है। तो क्या फिलहाल के इस न्यूज़ के चलते कंपनी के ऊपर निवेश करना चाहिए? बिल्कुल नहीं। कंपनी के कोई भी न्यूज़ के बेसिस में निवेश नहीं करना है। आपको वो देखना है कि कंपनी को कितना प्रोजेक्ट मिल रहा है उस प्रोजेक्ट से कंपनी कितना पैसा कमा पा रहा है उसको देखने के लिए कंपनी इसको आपको क्वार्टरली रिजल्ट देखना पड़ेगा। आप देखेंगे तो सेल्स के मामले में कंपनी का सेल्स इस बार थोड़ा सा कम हुआ। अभी कंपनी एक्सपेंस को भी कंट्रोल में रखे और उसके बाद उसके बाद कंपनी का जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो 416 करोड़ से बढ़ के हो चुके हैं 535 करोड़ के आसपास। तो अलग लेवल का प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ हुआ। और उसी हिसाब से अगर देखा जाए तो कंपनी का जो बैलेंस शीट है वो आप देखेंगे तो रिजर्व लगातार बढ़ते चले गए और कर्जा एकदम ना के बराबर है। और उसी बेसिस में सी डब्ल्यू I P मतलब कंपनी के कैपिटल वर्किंग इन प्रोसेस में कंपनी को करीबन 1480 करोड़ के आसपास पैसा अभी ऑनगोइंग प्रोसेसिंग में है। अभी प्रोसेसिंग होता क्या है, मान के चलिए आप कोई प्रोडक्शन कर रहे हैं, उस प्रोडक्शन में आपको पैसा तो लगाना पड़ेगा, तो वो प्रोडक्शन अभी ऑनगोइंग है, उसके ऊपर मान के चलिए आपने 5 लाख रुपया रुपया लगाया आपके छोटे बिजनेस में, तो ये प्रोसेसिंग खत्म होने के बाद वो पैसा आपको कहाँ पे दिखेगा, फिक्स्ड एसेट में ऐड होता दिखेगा। तो फिक्स्ड एसेट में आपको आपको जब भी ऐड होता दिखे तो सोचना उस कंपनी के ऊपर आपको और भी ज़्यादा ग्रोथ होने का चांसेस दिखेगा। तो कहने का मतलब आप समझ चुके हैं। और एज ए इन्वेस्टर भी देखिए, इतना बड़ा नेगेटिव न्यूज़ आने के बाद भी इन इन्वेस्टर एक भी शेयर बेचा नहीं। हाँ, आप वो बोल सकते हैं कि एफ I ने वन परसेंट स्टेक बेचा, कोई बात नहीं, उसका फ़ायदा किसने उठा लिया, उसका फ़ायदा उठा लिया डी एस ने, मतलब एफ I ने बेचा और डी एस ने उठा लिया। अल्टीमेटली इंस्टीट्यूशन के पास ही तो होल्डिंग है ना। तो ये गुड न्यूज़ के चलते मुझे लगता है शायद आज इसका मतलब इम्पैक्ट ना आए, फ्यूचर में ज़्यादा इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है। अभी लास्ट कुछ फ्यू डेज का डिलीवरी का डेटा दिखा दूँ तो 50 से 70-60 परसेंट के आसपास डिलीवरी उठाया जा रहा है। इसका मतलब हाई डिलीवरी उठाया जा रहा है। तब हाई डिलीवरी उठाया जाता है जब अच्छे कंपनी डिस्काउंट में मिलते हैं, मतलब सस्ते दामों में मिलता है। तो इसका चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आपको खुद ही पता चलेगा कि सिचुएशन वाइज दिखा दूँ तो आप देखेंगे तो आईजीएल का जो चार्ट पैटर्न है, देखिए यहाँ पे जो बिग क्रैश हुआ, इस क्रैश के पीछे और कोई रीज़न नहीं है, दिल्ली गवर्नमेंट है। दिल्ली गवर्नमेंट ने जब भी अनाउंसमेंट किया उसके चलते ये बिग क्रैश हुआ। अभी देखिए मैंने एक रेंज आपको मार्किंग करके दिया था, इस रेंज के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे एक शोल्डर कम हेड कम शोल्डर बना था, फाइनली ब्रेकआउट हुआ और टारगेट भी अचीव हुआ। तो मैं मुझे कुछ दोस्तों ने कमेंट किया, सर अभी क्या फिलहाल के लिए कुछ सिचुएशन बन सकता है? देखिए सिचुएशन के हिसाब से बात करूँ तो मैं तो इंतजार कर रहा हूँ इस मौके का फ़ायदा उठाने के लिए। जो मौका यहाँ पे आपको मिलेगा कंटिन्यूसली देखिए बाइंग कैंडल मिला। जब कंटिन्यूसली कोई बाइंग कैंडल मिलता है तो टॉप लेवल और डाउन लेवल मार्किंग करना और उसको 20% के ऊपर आपको मतलब परसेंटेज यहाँ पे ग्रीन कैंडल देखना चाहिए। तो यहाँ पे 24% है, तो क्राइटेरिया जो था वो मैच हो चुके हैं। दूसरा क्राइटेरिया है 200 डेज ईएमए के नीचे होना चाहिए एंटी लेवल, तो इसके नीचे भी है। तो मेरे हिसाब से जब भी इसको टच करेगा तो एक एंटी लेवल बन सकता है और यहाँ तक इसका टारगेट बन सकता है। देखिए टारगेट बन सकते है, इसका मतलब ये नहीं कि कल ही आप ब्लाइंडली निवेश कर लेंगे। तो इस तरीके से जब भी किसी कंपनी के ऊपर पैटर्न्स बना उसको बैक टेस्टिंग के हिसाब से देखिए, उसको स्टडी करिए, उसके बाद काम करिए।
तो आई होप, अ, इस कंपनी के बारे में सब कुछ डिटेल्स अच्छे से मिल चुके हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिए। नेक्स्ट जो कंपनी उसका नाम है टाटा स्टील। तो टाटा स्टील आप सभी जानते हैं इंडिया के सबसे पुराना, टाटा ग्रुप के सबसे पुराना कंपनी है। नाइनटीन सेवन, अ, में स्टार्ट हुआ था, जमशेदजी टाटा ने इसको स्टार्ट किए थे और तब से लेकर आज तक इस कंपनी का जो सिचुएशन है, जो फिगर आउट है, वो अलग लेवल का है। टाटा स्टील के ऊपर सिर्फ आम पब्लिक नहीं, इन्वेस्टर भी, बड़े-बड़े इन्वेस्टर भी निवेश करके रखे हैं। जैसे एफ एस के पास बीस परसेंट, डी एस ने तो होल्डिंग को और भी बढ़ा दिया, बाईस परसेंट तक लेके चला गया और पब्लिक के पास ट्वेंटी फोर परसेंट का होल्डिंग था, वो तेईस परसेंट हो चुके हैं। और प्रमोटर के पास जितना होल्डिंग पहले भी था thirty three point nine zero percent के आसपास, आज भी उतना होल्डिंग देखने को मिला। तो कहने का मतलब है हर कोई इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर रहना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि इंडिया का देखिए जिस तरीके से ग्रोथ हो रहा है और जिस तरीके से, अ, अपकमिंग टाइम्स में ग्रोथ होने वाला है, उसमें सबसे ज़्यादा ग्रोथ होगा इंफ्रास्ट्रक्चर का। तो कोई भी कंट्रीज का अगर इंफ्रास्ट्रक्चर का ग्रोथ हो तो सबसे ज़्यादा डिमांडेबल प्रोडक्ट कौन सा होता है? स्टील, उसके साथ साथ सीमेंट, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए ये दोनों चीज़ का बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का तो चार चाँद लग गए, क्योंकि वो सारे कंपनीज बहुत तेज़ी से ग्रोथ करने वाले हैं। अभी एक बहुत बड़ा अपडेट्स भी आया, वो अपडेट्स जरूर आपको देखना चाहिए टाटा स्टील के बारे में। देखिए इस अपडेट देखने के बाद आपको लगेगा कि हाँ, स्टील सेक्टर के ऊपर एक जान आ सकता है। देखिए Tata steel gain as Jefferies, आप देख सकते हैं, retain buy call sees up to forty percent upside. तो जेफरीज आप सभी जानते हैं वर्ल्ड के एक पॉपुलर इन्वेस्टर है, मतलब सॉरी एक पॉपुलर इंस्टीट्यूशन है, जो जितनी बार इस तरीके से कमेंट्स किया वो ज़्यादा से ज़्यादातर कमेंट्स उसका सही तरीके से पॉजिटिवली देखने को मिला। तो फिर भी मैं कहूँगा किसी के बात सुनकर, मेरे बात सुनकर भी कभी भी मत काम करना। आपके खुद के ओपिनियन होना चाहिए, आपके खुद भी खुद भी कन्विक्शन होना चाहिए कि हाँ, मैंने जिस कंपनी के ऊपर निवेश किया उसका फ्यूचर में ग्रोथ होने का चांसेस ज़्यादा देखने को मिल सकता है। तो प्लीज़ मैं आपको बार-बार बोलूँगा कि आप ब्लाइंडली किसी कंपनी के ऊपर निवेश मत करिए। यहाँ पे जेफरीज ने बता दिया कि फोर्टी परसेंट अपसाइड जाएगा तो आप कल ही जाकर बाई कर लेंगे, तो ऐसे करना बहुत बड़ा गलती होगा। तो जेफरीज का जो टारगेट है वो तो वो उन्होंने रख दिया। अभी देखिए जाएगा क्या नहीं जाएगा वो तो आपको बाद में पता चलेगा। फिलहाल के लिए जो सिचुएशन है, मुझे लगता है कि टाटा स्टील आज नहीं तो देखिए दो तीन साल के अंदर वो तो फोर्टी परसेंट क्या, मुझे लगता है फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा आप अपट्रेंड देखने को मिल सकता है। क्योंकि जिस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर का ग्रोथ हो रहा है, जिस तरीके से प्रोजेक्ट नया नया मिलते जा रहा है, तो टाटा स्टील का ग्रोथ जरूर होगा। क्योंकि क्वार्टरली रिजल्ट भी उसका एक एग्जाम्पल है किस किस तरीके से कंपनी सेल्स को देखिए कंटिन्यू रखा। हाँ, एक्सपेंस ज़्यादा हो गया और दूसरी बात, कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में कोई भी कमियां नहीं, छोटा मोटा सेल्स यहाँ पे डाउन हुआ, प्रॉफिट भी डाउन हुआ, मगर कंपनी का अदर्स इनकम में इस बार 6000 करोड़ का लॉस हुआ था। उसी लॉस के चलते कंपनी का जो प्रॉफिटेबिलिटी है, प्रॉफिट मार्जिन है, वो छः हज़ार करोड़, छः हज़ार पाँच सौ करोड़ तक लॉसेस में चला गया। इसका मतलब है कंपनी के ऊपर जो प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट का जो परसेंटेज है वो यहाँ पे कम इसीलिए हुआ क्योंकि कंपनी अदर्स इनकम से लॉस कर बैठे। अभी अदर्स इनकम होता क्या है, तो कंपनी ने जो दूसरे कंपनीज को ऊपर निवेश करके रखे हैं उससे जो पैसा प्रॉफिटेबल में आ रहा था वो इस बार लॉसेस में चला गया। और इसीलिए इस कंपनी के ऊपर आपको थोड़ा सा संभल कर सोच कर काम करना पड़ेगा, क्योंकि ग्लोबली मार्केट के इम्पैक्ट के कारण स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के ऊपर ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ते हैं। तो कंपनीज का लास्ट कुछ फ्यू मंथ का डेटा दिखा दूँ तो टाटा स्टील का जो डेटा है, आपको डिलीवरी का डेटा दिखा दूँ तो 50% के ऊपर डिलीवरी देखने को मिला है। इसका चार्ट पैटर्न्स के बारे में चर्चा करूँ तो टाटा स्टील का जो चार्ट पैटर्न है, आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे क्या बना था, एक cup with hundred pattern create हुआ। फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट भी हुए और ब्रेकआउट होने के बाद देखिए आप देख सकते हैं किस तरीके से थोड़ा सा अप मूवमेंट जाने के बाद रिट्रेसमेंट किया और उसके बाद देखिए फिर से वो वापस चला जा रहा है। अभी आप कहेंगे सर यहाँ से रिट्रेसमेंट करने का मेन मकसद क्या था? देखिए यहाँ पे एक स्ट्रांगली क्या था, सपोर्ट था, उसके साथ साथ 200 डेज ईएमए का भी सपोर्ट मिला, तो दो सपोर्ट मिला जिसके चलते यहाँ से रिवर्सल इजीली कर बैठा। देखिए आपको ये सारे चीज़ को सीखना पड़ेगा क्योंकि टेक्निकली चार्ट पैटर्न अगर नहीं सीखेंगे तो आप कभी भी स्विंग ट्रेडिंग नहीं कर पाएंगे, क्योंकि स्विंग ट्रेडिंग करने के लिए कंपनी का फंडामेंटल, फाइनेंशियल और उसके साथ साथ टेक्निकली चार्ट पैटर्न तीनों को ही देखना पड़ेगा। तीनों अगर सही दिशा में है तो आपको प्रॉफिट मिलने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो आपके क्या राय है इस कंपनी के ऊपर जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है Titan, one of my favourite company. और टाइटन अभी लगातार लगातार हाई करते चले जा रहे हैं, पिछले दिनों में भी हाई किया था और इस हाई करने के पीछे एक रीज़न भी है क्योंकि टाइटन का जो बिजनेस है आप सभी जानते हैं, मेनली इसका जो बिजनेस है वो ज्वेलरी बिजनेस है और ज्वेलरी बिजनेस में इस कंपनी जिस थीम से काम करते हैं उस थीम से बाकी कोई भी ज्वेलरी कंपनी काम नहीं करता है, तो इसीलिए कंपनी का हमेशा ग्रोथ देखने को मिल जाते हैं। अभी टाइटन के ऊपर एक अपडेट मैं शेयर करूंगा, वो माइंड साइट के ऊपर दे चुके हैं। आप देख सकते हैं TITAN share price hit all time high, मतलब ऑल टाइम मतलब सबसे जो टॉप लेवल था उसको भी ब्रेकआउट कर चुके हैं। आप देख सकते हैं market capitalisation surprisingly sorry surpasses three lakh crore market. तो इसका मार्केट कैप कहाँ तक पहुंच चुका है, 3 लाख करोड़। सोचिए कुछ ही दिनों पहले मैंने आपको दिखाया था 2.5 लाख करोड़ था, तो 2.5 लाख करोड़ था, आज आ, कितना बन चुके हैं, आज बन चुके हैं 3 लाख करोड़। तो कंपनी का लगातार ग्रोथ होना और यही प्रूव करता है कि टाइटन के ऊपर आज राकेश झुनझुनवाला इसीलिए इन कंपनी के ऊपर आज तक उन्होंने निवेश क्यों करके रखे हैं। क्योंकि देखिए लोगों का कहना है कि टाइटन ऑलमोस्ट मल्टीबैगर रिटर्न दे चुके हैं और रिटर्न नहीं दे सकता। ऐसे गलत होगा कहना, क्योंकि टाइटन एक ऐसी कंपनी है जो हर टाइम में आपको प्रॉफिट देने के लिए वो तैयार है। जैसे कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो कंपनी के रिजल्ट देखकर ही आपको होश उड़ जाएगा। 9000 करोड़ से 12500 करोड़ तक पहुंच चुके हैं। एक्सपेंस भी कंपनी कंट्रोल करने के बाद प्रॉफिटेबिलिटी देखिए 12 करोड़ से 1400 करोड़। तो कहने का मतलब है कंपनी 835 करोड़ से 916 करोड़ के आसपास देखने को मिला। तो कंपनी में यही खासियत मुझे अच्छा लगता है कि कंपनी कंटिन्यूसली खुद का प्रॉफिटेबिलिटी को मेंटेन करता है। शायद इसीलिए कंपनी आपको धमाका रिटर्न भी दिया। देखिए 10 साल से अगर आज तक देखूँ तो हर टाइम आपको कंपनी 30% के आसपास रिटर्न देने को देखने को मिलेगा, चाहे वो एक साल हो, चाहे 3 साल हो, 5 साल हो, 10 साल हो। तो एवरेजली रिटर्न आपको निकल के दूँ तो 30% के आसपास रिटर्न मिल रहा है, 30%। तो सोचिए, मन तो, मतलब ढूंढ के भी नहीं मिलेगा इस तरीके से कंपनी। तो सेल्स का ग्रोथ, प्रॉफिट का ग्रोथ और रिटर्न ऑफ इक्विटी सब कुछ बेस्ट होने के कारण कंपनी के ऊपर एज ए इन्वेस्टर भी कंटिन्यू इस कंपनी के ऊपर होल्ड कर रहा है। क्यों ना करे, जो कंपनी 30% के ऊपर रिटर्न दे रहा है कौन इससे दूर रहेंगे। अगर इन्फ्लेशन रेट जो है, मान के चलिए इन्फ्लेशन रेट 6% है, तो उससे कई गुना ज़्यादा रिटर्न आपको मिल रहा है, कई गुना ज़्यादा। तो हर कोई व्यक्ति इस कंपनी के ऊपर रहना चाहेंगे। और आज लाइफ टाइम हाई है और भी बहुत बड़ा होने का कैपेबिलिटी भी है। तो देखा जाएगा कितना दूर जा सकते हैं। अभी टाइटन के मैं चार्ट पैटर्न्स के बारे में बात करूँ तो आप ध्यान से देखेंगे तो एक पैटर्न मैंने आपके साथ शेयर किया था। इस तरीके से पैटर्न जब भी बनते हैं तो ध्यान रखिएगा, वॉच करिएगा, वो आपको प्रॉफिटेबल ट्रेड, ट्रेड जरूर देंगे। तो यहाँ पे क्या बना, यहाँ पे देखिए एक cup with handle pattern create हुआ था और फाइनली वो पैटर्न्स को यहाँ पे ब्रेकआउट भी किए और देखिए नीचे ही नहीं आया, तो ऊपर जाने के बाद टारगेट होने के आसपास से ही वापस आया था और टारगेट को अचीव किया। देखिए हमेशा कोई स्टॉक डायरेक्टली टारगेट दे देता है, कुछ स्टॉक थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद रिट्रेसमेंट करके टारगेट देते हैं। तो मार्केट का सिचुएशन उस तरीके से आपको ये नहीं सोचना है कि टारगेट मुझे डायरेक्ट मिले। तो फिलहाल का जो सिचुएशन है वो सिचुएशन कुछ मैंने आपको ये बताया कि मैं यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं लिया, क्योंकि यहाँ पे कंपनी ब्रेकआउट किया है, अभी कहाँ तक जाएगा, किस तरीके से परफॉर्मेंस करेगा, उसका कोई भी मुझे अंदाज़ा यहाँ पे देखने को नहीं मिला। तो इसलिए मैं शांति से बैठा हुआ हूँ। अगर यहाँ पे ब्रेकआउट किया है, एक बार ना एक बार वो रिट्रेसमेंट करेगा, अगर रिट्रेसमेंट करके ब्रेकआउट करे तो फिर से मैं यहाँ पे एंट्री लेने के लिए तैयार रहूँगा। तो ये था कुछ कंपनीज का अपडेट। अगर वीडियो में जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना। लास्ट जो कंपनी उसका नाम है कोचिन सी फूड। तो कोचिन सी फूड के ऊपर एक लास्ट जो क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था, वहाँ पे एक बोर्ड ने अनाउंसमेंट किया था इसका जो फेस वैल्यू है 10 रुपया, उसको 5 रुपया करने वाला है। इसका मतलब कंपनी SPLIT करने वाला है फर्स्ट टाइम और एक के बदले आपको 2 शेयर मिलना, मिलने वाले हैं। तो ये था कुछ कंपनीज का अपडेट। वीडियो में अगर जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करना, दोस्तों के साथ भी शेयर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। धन्यवाद।